Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी को ये दो कलर के ऊन में ये बहुत ही खूबसूरत से स्वेटर डिज़ाइन बताने वाली हूँ, जो कि यहाँ पे मैंने बेबीज़ के स्वेटर में आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकती हैं, मफलर बना सकती हैं और ये Cardigan भी बना सकती हैं इस डिज़ाइन से। तो आप अपने मनचाहे कलर के ऊन का इस्तेमाल कर सकती हैं और ये फाइव फाइव फंदों का पैटर्न रहेगा और मैं आपको स्टार्टिंग से बना करके बताऊंगी कि कैसे आप बना सकती हैं इस डिज़ाइन को। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आप तक पहुँच जाए और आप उस वीडियो का देख करके इस्तेमाल कर सकती हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। तो यहाँ पे मैंने कुछ फंदे 19 फंदे जो है सिलाई में ले रखे हैं और एक एक जो फाइव फाइव फंदों का ये पैटर्न रहेगा। तो फिर चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। यहाँ पे दो कलर के ऊन का मैं इस्तेमाल करूँगी। तो ये देखिए, पहले फंदे को आप सीधा बीन सकती हैं या स्किप कर लें। तो पहले फंदे सीधे बीनेंगे प्लस दूसरे फंदे को भी हम सीधा बीनेंगे। ये रेड कलर का ऊन है जो मैंने यहाँ पे ऐड करके रखा है इस ऊन में, तो उसे हमें बस सिंपल ही आगे ला करके इसे छोड़ देना है। और फिर इसके ऊपर से ध्यान रहे कि इसके ऊपर रेड वाले के ऊपर से ये फंदे जाने चाहिए। तो देखिए ये फाइव फंदे हमें बीनने हैं, one two three four and five. Five फंदे सीधे बीन लेने के बाद हमें ऊन को इसके ऊपर से लाके ऐसे छोड़ देना है। और फिर ये जो है अलग कलर के जो भी आप बेस के कलर का ऊन रखती हैं उसे हमें फाइव फंदे बीनने हैं। One two three four and five. Five फंदे सीधे बीनेंगे। अगेन हमें इस ऊन को बस इसकी तरफ ला करके छोड़ देना है और उसके बाद ये ऊपर रहेगा ये जो है ब्लू वाला ऊन। देखिए one two three four and five, इसी को आपको रिपीट करते जाना है। फिर हमें ये फाइव फंदे ऊन को इस तरह ला करके छोड़ देना है और फिर जो बेस के कलर का ऊन है बस इसे हमें सीधा बीन लेना है। यहाँ पे सिर्फ सीधा और उल्टा ही बीनना है और ये बहुत ही खूबसूरत से डिजाइन जो है बन जाएंगे। तो ये फर्स्ट रो हमारा इस तरीके से रहेगा। फिर रॉन्ग साइड से सेकंड रो हमें क्या करना है, फंदे उल्टे ही बीनने हैं। तो पहले फंदे स्किप कर लेती हूँ, फिर एक फंदा उल्टा बीन लेंगे और जहाँ पे हमने फंदे पलटाए थे उसी समय पे इसे हमें इस तरीके से सामने ला करके रख लेना है और रॉन्ग साइड से फिर ऊन को यहाँ पे लेना है और ये फाइव फंदे बीनने हैं। One two three four and five. Five फंदे बीन लेंगे। फिर ऊन को ये वाले जो रेड वाले ऊन है उसे फिर वापस से अपनी ओर ला करके ऐसे छोड़ देना है। तो यहाँ पे देखिए डबल ऊन जो है बनेगा। फिर यहाँ पे फाइव फंदे बीन लेने हैं। One two three four and five. Again हमें ऊन को लाके बस इस तरफ से छोड़ना है और ये फाइव फंदे बीनने हैं। इसी तरीके से करना है आपको, रिपीट करते जाएंगे और ये रॉन्ग साइड से बन करके तैयार हो जाएगा।
बस ध्यान रखना है कि फाइव फंदे जब भी हो जाए तो फिर उनको अपनी ओर लेकर के आना है और फिर ये नीचे रहेगा और ये ऊपर रहेगा और फिर इस तरीके से दो फंदे एक्स्ट्रा हैं जो मैंने लिए हैं उसे बीन लेना है। तो कुछ इस तरीके से नज़र आएंगी। देखिए फ्रेंड्स, दो रो हो गया। सेम हमें इसी प्रोसेस से हमें फोर्थ रो कंप्लीट करना है। पहले फंदा स्किप करेंगे और एक फंदा बीनेंगे, फिर ये रेड वाले उनको अपनी ओर ला करके छोड़ देना है और फिर फाइव फंदे सीधे बीनने हैं। One two three four and five. Again हम ये रेड वाले उनको पीछे ला के छोड़ देना है, फिर फाइव फंदे सीधे बीनने हैं। One two three four and five. फिर से हमें इसे ला करके सामने रखना है और फिर फाइव फंदे बीनने हैं। One two three four and five. फिर इसे हमें इधर ला करके छोड़ देना है रॉन्ग साइड में और दो फंदे बीन लेंगे। इसी तरीके से आपको रिपीट कर लेना है। अब ये थर्ड रो जो है यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, तो फोर्थ रो भी हमें इसी तरीके से कंप्लीट करना है। देखिए ये ऊन को पीछे ला करके छोड़ देना है और फिर यहाँ पे बीनना है। One two three four and five, five फंदे। अगेन हम इसे अपनी ओर ला करके रखेंगे और फिर फाइव फंदे बीनेंगे उल्टे। One two three four and five. फिर से हमें इसे ला के पीछे छोड़ देना है और फाइव फंदे बीनना है। इस तरीके से ही आपको इसे कंप्लीट कर लेना है। और ये कुछ इस तरीके से नज़र आने वाला है। देखिए फ्रेंड्स, अब फोर्थ रो कंप्लीट हो जाने के बाद अब हमें क्या करना है, बीच में जो हमने फाइव फंदे रखे थे उसमें डिजाइन बनाना है। तो देख लीजिए कैसे बनेगा। पहले फंदे स्किप करेंगे, फिर यहाँ पे देखिए one two and three, three फंदे बीनने हैं। ये दो फंदे जो हैं वन टू फंदे इसे लेंगे, बीच में फाइव फंदे हैं तो इस तरीके से टू फंदे को बीन लेंगे सीधा और फिर ये फाइव फंदे जो एक्स्ट्रा है अलग कलर के ऊन है उसके नीचे से लेके जाएंगे ये थर्ड वाले फंदे में और इस तरीके से सीधे बीन लेंगे। बीन लेने के बाद फिर इसे छोड़ देंगे और इसके नीचे से ला करके ऐसे रखना है। फिर यहाँ पे वन एंड टू फंदे बीनने हैं।
और रेड वाली जो ऊन है उसे अब हमें यहाँ पे रखना है सामने और फिर फाइव फंदे बीनने हैं। One two three four and five. Five फंदे बीन लेने के बाद अगेन हमें उनको पीछे कर देना है। फिर यहाँ पे टू फंदे बीनने हैं, वन एंड टू फंदे बेस के, और फिर ये थ्री फंदों में से बीनने से पहले सिलाई इस तरीके से नीचे लेके जाएंगे फाइव फंदों को लेकर के, और फिर इस तरीके से बीनेंगे और अगेन हमें वापस से नीचे से ऊपर आ जाएंगे कुछ इस तरीके से, और फिर लास्ट के आपको इस तरीके से बीन करके कंप्लीट कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा। अब हमें नेक्स्ट जो है इस पे ही ऊन को घुमाना है, फोर रो तक कंप्लीट करना है। तो यहाँ से यहाँ तक हमें यहाँ सेवन फंदे उल्टा उल्टा बीन करके कंप्लीट कर लेना है। One two three four five six seven, देखिए ये आ गया। अब हमें ऊन को पीछे करके और फिर फाइव फंदे उल्टे बीनने हैं। One two three four and five, और फिर हमें ऊन को ला के अपनी ओर रख लेना है। बस इतना सा ही करना है और बहुत ही खूबसूरत से डिजाइन बन करके तैयार हो जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये टू रो हो गया कंप्लीट। इसी तरीके से हमें फोर्थ रो तक कंप्लीट करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से फोर्थ रो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब हमें जो यहाँ पे रिपीट किए थे सेम हमें यहाँ रिपीट करना है। उससे पहले हमें ये रेड वाले फंदे को यहाँ पे भी फंसाना है। देख लीजिए कैसा, मैं एक बार लास्ट टाइम बता कर रही हूँ बना करके। पहले फंदे स्किप करेंगे, फिर उल्टे बीनेंगे और फिर इसे हमें ऊन के अपनी ओर लाना है। आप चाहें तो कलरफुल ऊन का भी इस्तेमाल कर सकती हैं, जो भी आपके पास ऊन बचे हुए हैं उसका भी इस्तेमाल कर सकती हैं। तो ये फाइव फंदे बीन लेने के बाद फिर हमें ऊन को पीछे करके ला के छोड़ देना है और फिर ये ब्लू वाले ऊन से हमें वन एंड टू फंदे बीनने हैं, प्लस थर्ड फंदे में हमें इस तरीके से नीचे से लेके आना है और इस तरीके से नीचे से ऊपर लेके जाना है। बस आपको इसी चीज़ का रिपीट करते हुए बनाते जाना है इस डिज़ाइन को। अगेन हमें ये ऊन को अपनी ओर लाएंगे और ये फाइव फंदे बीनेंगे, one two three four and five, ऊन को पीछे और ये दो फंदे, वन टू फंदे एक्स्ट्रा। इस तरीके से ही बनाते जाएंगी। देखिए फ्रेंड्स, जब ज़्यादा बना लेंगे तो कुछ इस तरीके से नज़र आने वाला है। तो उम्मीद करते हैं हमारे चैनल को, उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन बहुत ही पसंद आए होंगे। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।